नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का examachievement में। मैं करुणा अपनी इस वीडियो में कक्षा बारह के विद्यार्थियों के लिए एक मॉडल टेस्ट पेपर लेकर आई हूँ, जैसा कि उनका टर्म फर्स्ट में board exam होने वाला है, ये 27 दिसंबर को। आशा करती हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगेगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले या इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहती हूँ कि मैंने काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को इस वीडियो में इंक्लूड किया है। इस वीडियो में आपके जिस तरह से टर्म फर्स्ट में एग्ज़ाम आएगा उसी तरह के तीस क्वेश्चंस को मैंने इसमें डाला है, लेकिन एमसीक्यू पैटर्न को हटा दिया है। चार ऑप्शंस ना दे करके सिर्फ एक ही ऑप्शन मैंने यहाँ पर रखा है, जिससे कि क्वेश्चन को याद करने में आपको मदद मिले और वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। पूर्व का राफेल किस चित्रकार को कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा बिहजाद। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, बनी ठनी चित्र में नायिका ने किस रंग का दुपट्टा ओढ़ा है? तो दोस्तों, बनी ठनी चित्र राजस्थानी शैली का सर्वश्रेष्ठ चित्र है, जो किशनगढ़ शैली में बना है, निहाल चंद्र ने बनाया है और राजा सावंत सिंह के समय बनवाया गया है। उसने नीले रंग के दुपट्टे को ओढ़ा है और ये नीला दुपट्टा पारदर्शी है। पारदर्शी और अपारदर्शी दोनों शब्दों को आप समझते होंगे। जिसके आर पार देखा जा सके वो पारदर्शी और जिसके आर पार ना देखा जा सके वो अपारदर्शी। क्वेश्चन नंबर तीन है फ्रेंड्स, राजा सावंत सिंह का दूसरा नाम क्या था, जिसको हम उपनाम भी बोल देते हैं। जैसे हमारे घर में हमें किसी दूसरे नाम से बुलाया जाता है और स्कूल में किसी दूसरे नाम से हमारा रजिस्ट्रेशन किया गया होता है। तो सावंत सिंह अपने उपनाम से जाने जाते थे और वो नाम है उनका नागरीदास। उन्होंने अपने इस नाम से एक नागर सामुच्चय ग्रंथ की भी रचना की थी। नागर सामुच्चय पिछहत्तर ग्रंथों का एक समूह है, जिसके अंदर उन्होंने पिछहत्तर ग्रंथ लिखे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, दारा सिखों की बारात चित्र किस मुगल शासक के समय चित्रित किया गया? तो ये मुगल कालीन चित्र है और ये शाहजहां के समय चित्रित किया गया। शाहजहां से मैं आपको थोड़ा सा मुगल कला के बारे में यहाँ बताऊंगी। मुगल कला का आरंभ अकबर के समय से हुआ था। अकबर के बाद उनका बेटा, जिसको हम सलीम भी कह देते हैं, उपनाम सलीम भी कह देते हैं, वो थे सम्राट जहांगीर। और जहांगीर के बाद जो उनके पुत्र थे शाहजहां, वो राजा हुए और उन्होंने अपने पुत्र यानी कि दारा शिकोह की बारात चित्र को चित्रित करवाया और इस चित्र के चित्रकार थे हाजी मदनी।
क्वेश्चन नंबर पाँच है फ्रेंड्स, मुगल शासक जहांगीर के पिता का नाम क्या है? तो अकबर। अभी मैं ऊपर क्लियर भी कर चुकी हूँ। क्वेश्चन नंबर छः है फ्रेंड्स, राजस्थानी लघु चित्रों से पहले कौन सी लघु चित्रकला प्रचलन में थी? तो अपभ्रंश शैली उस वक्त चल रही थी जब राजस्थानी लघु चित्रों का निर्माण किया गया। अपभ्रंश शैली में भी लघु चित्र बनाए जा रहे थे। क्वेश्चन नंबर सेवन है, राजपूत पेंटिंग्स पुस्तक के लेखक कौन है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, जो कि मुझे उम्मीद है तुम्हारे बोर्ड परीक्षा में पूछा जा सकता है। तो इस किताब के लेखक हैं डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी। डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी श्रीलंका के थे और उन्होंने लघु चित्रों को दो भागों में डिवाइड किया अपनी पुस्तक राजपूत पेंटिंग में, जिसमें कि एक था राजस्थानी शैली और दूसरा था पहाड़ी कला। आ, आपका क्वेश्चन नंबर एट है फ्रेंड्स, पुरखू एवं फत्तू का संबंध किस कला शैली से है? तो इन दोनों का संबंध गुलेर कलम से भी है और कांगड़ा कलम से भी है, क्योंकि ये दोनों कलाकारों ने पहले गुलेर शैली में चित्रांकन किया और फिर गुलेर राज्य को छोड़कर ये चले गए कांगड़ा राज्य में, जो कि दोनों भाई भाइयों का राज्य था। मतलब गुलेर में जो शासन कर रहे थे उन्हीं के छोटे भाई संसार चंद कांगड़ा में शासन कर रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, बनी ठनी चित्र को भारत की मोनालिसा किसने कहा? तो एरिक डी क्रिंशन ने 1943 ईस्वी में बनी ठनी चित्र की खोज की और उसे भारत की मोनालिसा कहकर संबोधित किया। मोनालिसा क्या है? तो मोनालिसा एक विश्व की सर्वश्रेष्ठ कृतियों में से आती है जिसकी रचना करी थी लियोनार्डो दा विंसी ने। इनका संबंध इटली से है। तो अगर हम किसी भी सुंदर चित्र या मूर्ति की बात करते हैं तो उसको बोला जाता है कि वो भारत, चित्रों में भारत की मोनालिसा है या मूर्ति में भारत की मोनालिसा है। जैसे कि हमने इलेवेंथ क्लास में भी पढ़ा था कि चावर धारणी को लक्ष्मण प्रसाद सिहारे ने भारत की मोनालिसा कहा, लेकिन किसमें? मूर्तियों में। और यहाँ पर बनी ठनी चित्र है। क्वेश्चन नंबर टेन, लघु चित्रों का निर्माण किस तकनीक में हुआ है? तो टेम्परा तकनीक में हुआ है। मैं इससे पहले अपनी कई वीडियो में आपको टेम्परा तकनीक के बारे में बता चुकी हूँ, एक बार मैं फिर से बताती हूँ। जब हम किसी भी प्योर कलर में वाइट कलर या फिर डार्क कलर जैसे कि ब्राउन या फिर ब्लू मिक्स कर देते हैं और उस रंग को अपारदर्शी या ओपेक बना देते हैं तो इस तकनीक को टेम्परा कहते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, किन्हीं दो मुगल कालीन चित्रों के नाम बताइए।
तो मिस्किन, निसारदीन जिसको हम नूरदीन भी बोल देते हैं, बसावन, दसवंत, मंसूर, अबुल हसन और इसी तरह से बाकी सारे जैसे कि अबुल समद सिराजी, मीर सैयद अली और जहांगीर के समय पे नादिर, ये सभी मुगल चित्रकार हैं। तो कोई भी आप पहचान लेना उनमें से। क्वेश्चन नंबर बारह है, राम भरत मिलाप चित्र के चित्रकार का नाम बताइए। तो ये गुमान नामक के चित्र चित्रकार हैं जिन्होंने राम भरत मिलाप चित्र को चित्रित किया। क्वेश्चन नंबर तेरह है, हुमायूं किन दो चित्रकारों को अपने साथ ईरान से भारत लाया था? तो मीर सैयद अली और अबू समद सिराजी को वो अपने साथ भारत लेकर आए थे। क्वेश्चन नंबर चौदह, मारू रागनी चित्र का संबंध किस राजस्थानी कला शैली से है? तो ये है मेवाड़ राज्य से और उदयपुर क्षेत्र में मारू रागनी चित्र का चित्रण किया गया था। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, अमीर हमजा नामक ग्रंथ का संबंध किस शैली से है? तो मुगल शैली में अमीर हमजा नामक ग्रंथ को चित्रित किया था, जिसका चित्रांकन कार्य शुरू तो कब हुआ था? अकबर के समय, लेकिन शुरू हुआ था हुमायूं के समय, लेकिन कंप्लीट हुआ अकबर के समय पे। क्वेश्चन नंबर सोलह है, शिकार दृश्यों की अधिकता किस कला केंद्र पर रही? तो यहाँ पे बात हो रही है पहाड़ी कला की, अगर सॉरी राजस्थानी कला की, तो राजस्थानी कला में शिकार दृश्य सर्वाधिक कोटा शैली में बनाए गए। और अगर बात की जाए कि संपूर्ण शैलियों में, संपूर्ण से मेरा मतलब है मुगल, दक्षिणी, पहाड़ी और राजस्थानी शैली में सबसे ज़्यादा शिकार दृश्य कौन सी शैली पर, कौन सी शैली में बनाए गए या कौन से कला केंद्र पर बनाए गए, तो हम बोलेंगे पहाड़ी कला केंद्र पर सबसे ज़्यादा शिकार दृश्य चित्रित किए गए। और अगर पर्टिकुलर सिर्फ और सिर्फ राजस्थानी शैली की बात हो रही है तो कोटा शैली उसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है फ्रेंड्स, पिछवाई चित्र कहाँ पर चित्रित किए गए? तो पिछवाई चित्र होते हैं जो श्रीनाथ जी के पीछे एक पर्दा टंगा रहता है जिस पर श्री कृष्ण की लीलाएं अंकित होती हैं, उसको पिछवाई चित्र बोलते हैं। और ये नाथ द्वारा की लोक कला है, नाथ द्वारा राजस्थान में पड़ता है। क्वेश्चन नंबर अठारह, लघु चित्रों का माध्यम क्या रहा? तो तकनीक रही टेम्परा और माध्यम रहा जल रंग। इनको कागज पर, वसली पर, ताड़पत्र पर या फिर कपड़े पर बनाया गया है और जल रंग के माध्यम से बनाया गया है। तकनीक को टेम्परा रखा गया है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, नुजूम उल उलूम ग्रंथ किस विद्या पर आधारित है? तो ये खगोल विद्या पर आधारित एक दक्षिण भारतीय शैली में बना चित्रित ग्रंथ है।
क्वेश्चन नंबर बीस, किस मुगल शासक के समय मुगल कला पर यूरोपियन प्रभाव पड़ा? तो जहांगीर एक ऐसे मुगल बादशाह थे जिनके समय पर अंग्रेज लोगों ने हमारे देश में आना शुरू कर दिया था और वो व्यापार के उद्देश्य से हमारे यहाँ पर आते थे या घूमने फिरने के उद्देश्य से हमारे यहाँ पर आते थे और फिर हमारे राजाओं से आकर के मिलते थे, उनसे बातचीत करते थे। तो जिसके कारण जहांगीर जिस समय शासन कर रहे थे उस समय इन लोगों के आने से मुगल कला पर यूरोपियन प्रभाव पड़ना शुरू हो गया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, बहरी बांस चित्र के चित्रकार का नाम बताइए। तो उस्ताद मंसूर एक ऐसे चित्रकार थे जो पशु पक्षी चित्रण बहुत उम्दा कैटेगरी में करते थे, सबसे अच्छे चित्र बनाते थे मंसूर। इस वजह से ही अपने नाम के आगे उस्ताद भी लगाते थे और उस्ताद मंसूर जहांगीर कालीन चित्रकार हैं। क्वेश्चन नंबर बाईस, दक्षिणी कला का आरंभ किस शासक के समय माना जाता है? तो सम्राट आदिल शाह के समय दक्षिण कला का आरंभ हुआ और सम्राट आदिल शाह उस समय बीजापुर के सम्राट थे। तो अगर एक तरह से देखा जाए तो दक्षिणी कला का आरंभ बीजापुर कला केंद्र से माना जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, गोवर्धनधारी श्री कृष्ण चित्र किस मुगल सम्राट के समय चित्रित किया गया? तो अकबर के समय पर गोवर्धनधारी श्री कृष्ण चित्र को चित्रित किया गया था। ये एक वो वाली कहानी है जिसमें श्री कृष्ण एक गोवर्धन पर्वत को उठाते हैं अपने पूरे राज्य के लोगों को इंद्र के प्रकोप से बचाने के लिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है फ्रेंड्स, नागर सामुच्चय में लगभग कितने ग्रंथों का संकलन है? मैंने अभी ये नागर सामुच्चय आपको पहले बताया था। नागरीदास, जो कि उनका नाम था राजा संसार चंद, उन्होंने ना, नागर सामुच्चय नागरीदास के नाम से लिखा, जिसमें उन्होंने पिछहत्तर ग्रंथों को लिखा था और उस पर चित्रांकन किसने किया? निहाल, निहाल चंद ने। क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी फाइव, निहाल चंद का संबंध किस कला शैली से है? तो निहाल चंद का संबंध है किशनगढ़ शैली से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, चित्रकार मनोहर ने आर्ष रामायण पर चित्रण कौन सी शैली में किया है? तो मनोहर ने मेवाड़ शैली में काम किया है और उन्होंने आर्ष रामायण पर भी चित्र बनाए हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, जोधपुर शैली के प्रथम चित्रित ग्रंथ का नाम बताइए। तो पाली रागमाला एक ग्रंथ है जो सत्रहवीं शताब्दी में चित्रित किया गया और ये जोधपुर शैली में चित्रित किया गया प्रथम ग्रंथ माना जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, दक्षिणी लघु चित्र शैली पर कौन सी कला का प्रभाव है? तो दोस्तों दक्षिणी लघु चित्र शैली पर भारतीय कला और मुगल कला का प्रभाव है। भारतीय कला में हम राजस्थानी कला को स्थान देंगे और मुगल कला की जगह हम ईरानी कला या पर्शियन कला भी बोल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, प्रकृति चित्रण किस लघु चित्र शैली में अधिक हुआ? तो ये पहाड़ी शैली। मैंने अभी एक बात और आपको बताई थी, अगर संपूर्ण शैलियों की बात करी जाए, चाहे राजस्थानी, पहाड़ी, मुगल या दक्षिणी शैली की बात की जाए और पूछा जाए कि शिकार दृश्य किसमें अधिक बने, तो पहाड़ी शैली। और प्रकृति चित्रण किसमें अधिक हुआ, तो पहाड़ी शैली। सबसे सुंदर चित्र किसमें बने, तो पहाड़ी शैली। और अगर बात की जाए कि पहाड़ी शैली में सबसे सुंदर चित्र कहाँ बने, तो कांगड़ा कला केंद्र। और बात की जाए कि राजस्थानी शैली में सबसे सुंदर चित्र कहाँ बने, तो किशनगढ़ शैली। बात की जाए मुगल शैली में सबसे सुंदर चित्र कब बने, तो सम्राट जहांगीर के समय पर। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर तीस है फ्रेंड्स, मुगल कला में मुख के पीछे आभा मंडल किस शासक के समय चित्रित की गए? तो आभा मंडल होता है प्रकाश पुंज, जैसा कि हिंदुओं के देवी देवताओं के पीछे एक रोशनी का चक्र बना रहता है, उसको प्रकाश पुंज कहते हैं, जो कि हिंदुत्व का एक या हिंदू कला का एक पार्ट है, जिसको मुगल कला में चित्रित किया गया सम्राट शाहजहां के समय पे। दारा शिकोह की बारात चित्र में भी जो शाहजहां को दिखाया गया है तो उनके पीछे प्रकाश पुंज बनाया गया है। तो दोस्तों इसी के साथ हमारे ये तीस क्वेश्चन यहाँ पे ख़त्म होते हैं। आशा करती हूँ कि आपको मेरे ये क्वेश्चंस अच्छे लगे होंगे और आप इसे जल्दी से जल्दी याद भी कर लेंगे, जिससे कि आप 27 तारीख को अपना एग्ज़ाम अच्छे से देकर आ सकें और ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स गेन कर सकें। इसी तरह की और वीडियो के लिए मेरे साथ बने रहें मेरे चैनल examachievement पे। अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों सबसे पहले इसको सब्सक्राइब कर लें, bell icon को प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियो आपको पता चल जाए। और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। मेरी वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।